जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों हम अपना संजीव वर्मा बुक को कंटिन्यू करेंगे। तो आज हम देखेंगे चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम है GDP and the GVA delusions. तो दोस्तों यहाँ पर GDP और GVA के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो एक बार हम यहाँ पर ओवरव्यू देख लेते हैं इस चैप्टर में हमको क्या-क्या टॉपिक देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हमारा हो जाएगा GDP, फिर उसके बाद में हमको देखने को मिलेगा सब्सिडी के बारे में, कुछ टैक्स से रिलेटेड यहाँ पर डेटा देखने को मिलेगा, फिर फैक्टर कॉस्ट और मार्केट प्राइस के बारे में बताया जाएगा, इन दोनों में से सबसे अच्छा क्या चीज़ देखने को मिलता है। फिर हम यहाँ पर एडजस्टमेंट यानी कि इन्फ्लेशन क्यों एडजस्ट करते हैं, फिर यहाँ पर GDP वगैरह को कौन यहाँ पर कैलकुलेट करता है, फिर यहाँ पर हम देखेंगे जो बेस ईयर होता है उसके बारे में, फिर यहाँ पर एक एडवाइजरी कमेटी बिठाई जाती है उसके बारे में देखेंगे, फिर ग्रॉस वैल्यू एडेड यानी कि GVA के बारे में देखेंगे, फिर यहाँ पर एग्जाम्पल दे रखा है किंगफिशर का, उसको देखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में हम देखेंगे कि GVA को क्यों अच्छा माना जाता है GDP के कंपैरिजन में, फिर GDP और GVA में कुछ कंपैरिजन्स हम देखने वाले हैं, है ना। फिर क्या चैलेंजेस आते हैं GVA में, ये इस तरीके से देखने वाले हैं। फिर आखिरी में ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस इंडेक्स के बारे में बुक के अंदर में दिया है। फिर आखिरी में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, फिर जो अमेंडमेंट आया है जन विश्वास अमेंडमेंट एक्ट 2023, ये हो जाएगा लास्ट टॉपिक। तो दोस्तों ये सारा का सारा क्या है इस चैप्टर नंबर थ्री में हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपको लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना pratyusha current affairs, और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना pratyusha IAS। ये चैप्टर नंबर थ्री है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर देखो GDP और GVA के बारे में हम देखेंगे। लास्ट चैप्टर में मैंने आपको बताया था आउटपुट के बारे में कि आउटपुट होता क्या है। तो दोस्तों हमारी इकोनॉमी यानी कि इंडिया में कुछ भी प्रोड्यूस हो रहा है तो एक तरीके से हम कह सकते हैं जो फाइनल वैल्यू है गुड्स एंड प्रोड्यूसेस सर्विसेज की, है ना, उसकी कुछ ना कुछ मॉनेटरी वैल्यू देखने को मिलेगी। वो प्रोड्यूस करी जा रही है किसी भी देश के अंदर में एक पीरियड ऑफ टाइम में, यानी कि एक साल में जितना भी इंडिया में प्रोड्यूस हो रहा है और उनकी कुछ ना कुछ मॉनेटरी वैल्यू है तो उसको बोल देंगे हम आउटपुट, ठीक है दोस्तों। और इस आउटपुट को हम कह सकते हैं दो तरीके से कैलकुलेट करा जाता है, एक होता है फैक्टर कॉस्ट, दूसरा होता है मार्केट कॉस्ट। तो सपोज करो हमने एग्जांपल में लिया बिस्किट, और मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के बारे में, जिसमें चार चीज़ें हमको देखने को मिलती है, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर। ये सब मिलके क्या करते हैं दोस्तों, एक प्रोडक्ट को बनाते हैं। सपोज करो एक बिस्किट बनाया इनपुट रॉ मटेरियल का यूज़ करके, उसकी जो हमारी लागत आई वो आई आठ रुपये, लेकिन जब हम उसको मार्केट में बेचते हैं ना, इसके अंदर में हम टैक्स और सब्सिडीज़ को इंक्लूड करके बेचते हैं, तो आठ रुपये में लागत आई, दो रुपये के टैक्स और सब्सिडी लगा करके इसको दस रुपये में बेचा जाता है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कंपनी को प्रॉफिट कितने का होएगा, दो रुपये का प्रॉफिट होएगा। यानी कि फैक्टर कॉस्ट वो वाली कॉस्ट होती है जो प्रोडक्ट को बनाने में आती है और जिस रेट पर मार्केट में बिकता है उसको क्या देते हैं हम मार्केट कॉस्ट।
ठीक है दोस्तों, तो हमने आउटपुट और जी GDP में ये देखा। फिर उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर टॉपिक आता है सब्सिडी। तो सब्सिडी क्या होती है? तो दोस्तों ये क्या होता है, ये सब्सिडी एक बेनिफिट होता है, ये सरकार के द्वारा दिया जाता है, किसी इंडिविजुअल को भी दे सकते हैं, बिजनेसमैन को, या फिर किसी इंस्टीट्यूशन को सरकार दे सकती है। तो दोस्तों ये ना दो टाइप की हमको सब्सिडी देखने को मिलती है, एक होती है हमारी इनडायरेक्ट और दूसरी होती है हमारी डायरेक्ट। तो देखो ये सब्सिडी क्या है, जो डायरेक्ट होगी सरकार क्या कर देगी, डायरेक्ट अकाउंट में पैसे देगी, जैसे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र है ना, कैश पेमेंट दे देगी। इनडायरेक्ट सब्सिडी वो सब्सिडी होती है जहाँ पर सरकार किसी टैक्स में छूट दे देती है, जैसे किसानों को बीज खरीदने सस्ते कर देंगे, फर्टिलाइज़र खरीदनी है किसानों को तो सस्ते में दे देंगे। तो ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सब्सिडी होती है। फिर दोस्तों यहाँ पर टैक्स के बारे में बताया गया है। टैक्स क्या होता है, एक तरीके से सरकार ये कलेक्ट करती है हम लोगों से, इंसानों से, ठीक है, और ये सरकार की मतलब हम लोगों की इनकम में से कलेक्ट करा जाता है। तो ये क्या है, कंट्रीब्यूशन है, कलेक्ट करा जाता है गवर्नमेंट के द्वारा लोगों की इनकम से। फिर दोस्तों यहाँ पर देखो मार्केट प्राइस, मैंने आपको बताया बिस्किट का एग्जांपल देखे, आठ रुपये में उसकी लागत आई, दस रुपये में इसको बेचा। तो हम क्या कह सकते हैं, मार्केट प्राइस कितना है, मार्केट प्राइस अगर टोटल मार्केट में बिस्किट दस का बिक रहा है तो फैक्टर कॉस्ट क्या हो जाएगी, यहाँ पर आठ रुपये आ जाएगी। और ये जो टैक्सेस और सब्सिडीज़ है ये क्या है, ये सरकार वगैरह डिसाइड करती है। तो यहाँ पर छोड़ दो, तो यहाँ पर या तो वन पॉइंट फाइव ले लो, सब्सिडी में पॉइंट फाइव मान लो, कुछ भी मान लो, इन दोनों को प्लस माइनस करोगे तो आखिरी में क्या है, हमको ये वैल्यू देखने को मिलेगी, या फिर इसको कैसे भी ऊपर नीचे कर लो, ठीक है। तो ये हो गया। फिर यहाँ पर देखो टैक्स के बारे में, अब यहाँ पर अगर हम टैक्स लगा दे दोस्तों फैक्टर ऑफ कॉस्ट में, है ना, फैक्टर कॉस्ट में या फिर मार्केट प्राइस में, तो यहाँ पर देखो अगर फैक्टर कॉस्ट में टैक्स लगा दे, यानी कि आठ रुपये का बिस्किट बिक रहा था, हमने इसके अंदर में वीट का यूज़ करा, फिर उससे फ्लोर वगैरह बनाया गया। अगर दोस्तों आठ रुपये में हम टैक्स बढ़ा दें, यानी कि फैक्टर कॉस्ट में हम क्या बढ़ा दें, टैक्स बढ़ा दें, तो दोस्तों हमारी प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ जाएगी, यानी कि अब लेबर को ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे, कैपिटल लगाने के लिए ज़्यादा मतलब ज़्यादा पैसा चाहिए होगा, मशीन को ख़रीदने में क्या होगा दोस्तों, अब ज़्यादा पैसे लगाने पड़ेंगे। अगर तो अगर हम टैक्स लगा देते हैं पहले ही इनपुट मटेरियल पे, तो दोस्तों इससे ना हमको इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, आउटपुट में कमी आ जाएगी, इन्वेस्टमेंट में कमी आ जाएगी, और इंडिया में क्या हो सकता है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाए। तो दोस्तों अगर ये जो टैक्स वगैरह लगाने होते हैं ना, बहुत सोच समझ के सरकार लगाती है। अगर टैक्स हमने फैक्टर कॉस्ट पर लगा दिया तो यहाँ पर ये ये हमको इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों prelims के अंदर में ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सरकार अगर टैक्स लगाती है फैक्टर कॉस्ट पर या फिर मार्केट प्राइस पर तो उसका क्या इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यूपीएससी ऐसे ही क्वेश्चन पूछते कि कंसेप्ट हमने पढ़ लिया टैक्स या फिर सब्सिडी के बारे में, इसकी एप्लीकेशंस क्या रहेगी, है ना, क्या इम्पैक्ट रहेगा economy के ऊपर, तो ये इंपॉर्टेंट है। अगर हम लगा दें मार्केट प्राइस के ऊपर टैक्स, यानी कि अब प्रोडक्ट बन के तैयार हो चुका है, दस रुपये का बिस्किट मार्केट में आ चुका है, अब यहाँ पर हम अगर टैक्स लगाए तो दोस्तों यहाँ पर क्या है, फिर से प्राइस बढ़ जाएंगे। प्राइस जब बढ़ेंगे, सपोज करो दस रुपये वाला बिस्किट क्या है पंद्रह का हो जाए, बीस का हो जाए, तो इससे कंजम्पशन डिक्रीज हो जाएगी। तो हम कह सकते हैं फिर से क्या है, आउटपुट हमको डिक्रीज देखने को मिलेगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर इसमें बताई गई है, ठीक है, फैक्टर कॉस्ट और मार्केट प्राइस के डिलेमा के अंदर में। फिर यहाँ पर कहता है can the output at factor cost या फिर मार्केट प्राइस बी सेम, यानी कि जो हमारा फैक्टर कॉस्ट था, सपोज करो आठ रुपये का हमने ये बिस्किट बनाया और मार्केट प्राइस अगर हम इसको आठ रुपये में बना रहे हैं और मार्केट में आठ रुपये में बेच दे, तो क्या ये जो फैक्टर कॉस्ट है और जो मार्केट प्राइस है क्या ये सेम हो सकता है? prelims में ऐसे एमसीक्यू पूछे गए हैं कई बार, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, बिल्कुल हो सकता है। सपोज करो यहाँ पर क्या था हमारा फैक्टर कॉस्ट, मार्केट प्राइस में हम टैक्स और सब्सिडी को इंक्लूड कर लेते हैं। अगर टैक्स इक्वल्स टू हो जाए सब्सिडी, टैक्स प्लस में होता है, सब्सिडी माइनस में होता है, तो ये ज़ीरो हो जाएगा। तो दोस्तों हम क्या कह सकते हैं, टैक्स और सब्सिडी जब इक्वल हो जाए, यानी कि ये क्या है, एक यूटोपियन कंसेप्ट है या फिर आइडियल कह सकते हैं, आइडियल टाइप का कंसेप्ट है। लेकिन मार्केट में ऐसा होता नहीं है, रियलिटी ऐसी होती नहीं है कि टैक्स और सब्सिडी बराबर हो। लेकिन थ्योरी के बेस पे क्या हो सकता है, ये बिल्कुल सही हो सकता है, है ना, कि टैक्स और सब्सिडी जब इक्वल हो जाए तो हम कह सकते हैं फैक्टर कॉस्ट और मार्केट प्राइस बिल्कुल सेम हो सकती है। फिर दोस्तों टॉपिक आता है यहाँ पर इन्फ्लेशन। तो दोस्तों इन्फ्लेशन का क्या मतलब है, महंगाई जिसको बोलता है इन्फ्लेशन, मतलब महंगाई को बोला जाता है इन्फ्लेशन। सपोज करो सौ रुपये के पहले टमाटर मिलते थे एक किलो, अब वो एक सौ बीस के हो गए, तो सौ में से एक सौ बीस हो गए, तो बीस रुपये बढ़ गए, तो बीस रुपये बढ़ गए यानी कि बीस परसेंट महंगे हो गए। तो ये प्राइस के इंक्रीज़ होने को क्या बोला जाता है, इन्फ्लेशन बोला जाता है, यानी कि इंक्रीज़ इन प्राइसेस किसी गुड्स में या फिर सर्विस में, उसको बोलते हैं इन्फ्लेशन। तो दोस्तों एग्जाम्पल ऐसे समझो, दस परसेंट इन्फ्लेशन, यानी कि इफ फैक्टर ऑफ कॉस्ट, मतलब अगर दस परसेंट हम फैक्टर ऑफ कॉस्ट इंक्रीज कर देते हैं तो हमको क्या देखने को मिलेगा, आउटपुट में भी इन्फ्लेशन देखने को मिलेगा। सपोज करो कि हमने सौ यूनिट प्रोड्यूस करा है ना, अब यहाँ पर सौ यूनिट को प्रोड्यूस करा और हम इसको मार्केट में भी सौ रुपये में बेच रहे हैं, लेकिन दोस्तों प्रोडक्ट महंगा हो जाए, इन्फ्लेशन हो जाए, है ना। प्रोड्यूस तो करा 100, अब ये मार्केट में बिक रहा था पहले 100 रुपये का ही, लेकिन महंगाई की वजह से अब क्या बिकेगा, 120 का, 130 का, 140 का, जो भी है। तो हम क्या कह सकते हैं, इन्फ्लेशन बढ़ने की वजह से प्रोड्यू प्रोडक्शन का यानी कि गुड्स और सर्विस का प्राइस क्या है, इंक्रीज कर गया, लेकिन हमारा आउटपुट क्या रहा है दोस्तों, यहाँ पर कांस्टेंट रहा है। तो देख रहे हो आउटपुट को कौन इफेक्ट डाल रहा है, ये इन्फ्लेशन डाल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा, 10% का अगर इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, इससे हमारी इंक्रीज हो जाती है फैक्टर ऑफ कॉस्ट, है ना। आउटपुट में भी हमको इन्फ्लेशन देखने को मिलेगा, यानी कि कोई भी फिजिकल इंक्रीज नहीं हो रहा है प्रोडक्शन में, यानी कि प्रोडक्शन बिल्कुल ठप हो चुकी है, प्राइस बढ़ रहा है सिर्फ और सिर्फ इन्फ्लेशन की वजह से। तो दोस्तों अगर हम आउटपुट के अंदर से हम कह सकते हैं जो आउटपुट होता है ना वो क्या करता है, मेज़र करता है आउटपुट की एक्चुअल में कितना इंक्रीज हुआ है गुड्स और सर्विस जो हमने प्रोड्यूस करी है, है ना, ना कि किसी इन्फ्लेशन ने कितना प्रोड्यूस करा है। तो दोस्तों आउटपुट क्या है ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा prelims के लिए, वो कंफ्यूज करेगा कि आउटपुट में हम मेज़र करते हैं इन्फ्लेशन को या नहीं करते हैं। तो आउटपुट मेज़र करता है सिर्फ और सिर्फ कितना एक्चुअल में इंक्रीज हुआ है गुड्स और प्रोडक्शन का, यानी कि 100 यूनिट प्रोड्यूस करिए इस साल तो 100 ही कैलकुलेट करेगा, है ना। 100 रुपये में बिकी है तो 100 ही कैलकुलेट करेगा। अगर इन्फ्लेशन की वजह से 120 130 हो जाए तो आउटपुट उसको मेज़र नहीं करेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर this inflation adjustment in output measured by tool. तो दोस्तों ये जो इन्फ्लेशन है, है ना, और इस इन्फ्लेशन को जब हम एडजस्ट करते हैं अपने आउटपुट के अंदर में, तो दोस्तों किसी ना किसी टूल के मेथड टूल से ही करेंगे, उस टूल को बोला जाता है GDP डिफ्लेटर। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा GDP डिफ्लेटर। फिर उसके बाद में कंसेप्ट आता है दोस्तों रियल ग्रोथ और नॉमिनल ग्रोथ का। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रियल ग्रोथ और नॉमिनल ग्रोथ। आपको पता लग गया आउटपुट क्या है, यानी कि जो भी हमने प्रोड्यूस करा, सपोज करो 100 यूनिट प्रोड्यूस करी, 100 रुपये में इसको बेचा, ठीक है। आउटपुट के बाद में आप क्या पढ़ रहे थे, इन्फ्लेशन पढ़ रहे थे, है ना। 100 यूनिट प्रोड्यूस करी आपने, इसको बेचा 120 में, ठीक, 120, 130, 140, कुछ भी हो सकता है ये इन्फ्लेशन को देखते हुए। तो देखो रियल ग्रोथ क्या है, रियल का मतलब रियल में यानी कि असली में जो है, असली में कितनी हुई है उसको देखेंगे, यानी कि एडजस्टमेंट, यानी कि इन्फ्लेशन को काउंट नहीं करेंगे। तो हम कह सकते हैं adjustment of output growth with inflation, यानी कि इन्फ्लेशन के साथ में हम छेड़खानी करेंगे, इन्फ्लेशन को माइनस कर देंगे इसमें रियल ग्रोथ में। और नॉमिनल ग्रोथ में non adjustment of output with inflation. तो दोस्तों नॉमिनल, ठीक है, एन से नौ नॉम हो रहा है तो यहाँ पर नॉन एडजस्टमेंट, ऐसे याद कर लेना, ठीक है। तो ये जो नॉमिनल ग्रोथ है हम कह सकते हैं कि जेनरिक टर्म देखने को मिलती है। तो यहाँ पर मैंने एग्जांपल आपके लिए लगा रखा है। सपोज करो आउटपुट कितना है, हमने 100 यूनिट, हमारा आउटपुट हुआ 100 यूनिट। तो दोस्तों 2020 में ये कितना था, 100 था। फिर धीरे धीरे समय बढ़ा, 2021 में इसका प्राइस बढ़ गया 110, 120, 130, 140। तो हम कह सकते हैं इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई बढ़ रही है, है ना। लेकिन जो आउटपुट है वो हमारा कांस्टेंट है। हमने प्रोड्यूस करा 100, लेकिन इसका प्राइस बढ़ता जा रहा है साल दर साल, 100 से 110, 110 से 120, 130, फिर 140। तो दोस्तों हम क्या कह सकते हैं, ये हमने एग्जाम्पल देख लिया। फिर world growth in Indian context, GDP. अब देखो पूरी दुनिया के अंदर में अगर हम बात करें वर्ल्ड की ग्रोथ को हम कैसे मेज़र करते हैं, वर्ल्ड के अंदर में किस देश की कितनी ग्रोथ हो रही है, हम GDP के टर्म्स में उसको कैलकुलेट करते हैं। GDP at factor cost at constant price, ठीक है। अब यहाँ पर कहता है कौन मेज़र करता है ये आउटपुट को, तो दोस्तों अब ये इंपॉर्टेंट है, यानी कि कौन आउटपुट बताता है इसका डेटा, कौन GDP के बारे में हमको डेटा देता है, तो अब ये हमको पता होना चाहिए। तो दोस्तों 2019 से क्या एनएसओ यानी कि नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन इस डेटा को कैलकुलेट करते हैं। इससे पहले क्या हुआ था दोस्तों, हमारी ऑर्गेनाइजेशन थी सीएसओ प्लस एनएसएसओ, इनको मर्ज कर दिया गया। सी एनएसएसओ की फुल फॉर्म क्या है, national sample survey organisation, CSO central statistical organisation. तो दोस्तों एनएसओ क्या है, यह है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन। नाम से पता चल रहा है नेशनल लेवल पर इंडिया में जो भी स्टैटिस्टिक्स का डेटा है उसकी ये ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डेटा प्रोड्यूस करती है ये। तो ये क्या है, सरकार की सेंट्रल स्टैटिस्टिकल एजेंसी है। prelims के लिए इंपॉर्टेंट है, पूछ लेगा एनएसओ और इसके क्या क्या कंसेप्ट या फिर एप्लीकेशंस है। ये एक सेंट्रल स्टैटिस्टिकल एजेंसी है, सरकारी क्या है, स्टैटिस्टिकल एजेंसी है, और ये कॉम्प्लाई करती है स्टैंडर्ड एंड प्रोसीजर्स को जो यूनाइटेड नेशन वगैरह ने मतलब बताए थे। इस तरीके से आप करना है ना। और इंडिया के अंदर में जो एनएसओ है वो स्टैटिस्टिकल सर्विस एक्ट 1980 के तहत काम करती है और ये ministry of statistics and programme implementation के अंदर में आती है। ठीक है दोस्तों, अब आपको इतना सारा डिटेल पता लग गई। अब देखो यहाँ पर क्या, जैसे हम GDP वगैरह कैलकुलेट करते हैं, सपोज करो आज आपके पास में कितने हैं, सपोज करो दो सौ रुपये हैं, लेकिन कल की डेट में आपके पास थे सौ रुपये। तो अगर आप आज क्या है, आज है सपोज करो ये 2024 की बात है, 2024 में आपके पास में दो सौ रुपये है और 2023 में आपके पास कितने रुपए हैं दोस्तों, सौ रुपये थे। तो यहाँ से सौ रुपये से दो सौ रुपये हो गए, यानी कि जो 2023 है आपने बेस ईयर मान लिया इसको क्या अपनी कैलकुलेशन के लिए। ऐसे ही GDP के केस में होता है, हम अपने देश की GDP को कैलकुलेट करते हैं ना तो एक बेस ईयर मानते हैं, उस बेस ईयर के बेसिस पर हम कैलकुलेशंस करते हैं कि इंडिया कितना ग्रो कर रहा है। तो दोस्तों ये होता है बेस ईयर। अब यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन आ सकता है why base year growth output estimate.
हम बेस ईयर का क्यों यूज़ करते हैं दोस्तों किसी भी देश की ग्रोथ को एस्टिमेट करने के लिए? तो देखो दोस्तों यहाँ पर क्या है, कोई भी देश क्यों ना हो उसकी जो economy होती है ना वो स्टैटिक तो होती नहीं है कि अगर एक साल में 100 यूनिट प्रोड्यूस करे तो अगले साल भी 100 होगा, ये चेंज हो सकता है, ये वेरी करती है। तो ये स्टैटिक नहीं होती, ये बहुत ज़्यादा डायनामिक होती है। जैसे जैसे हमारी सोसाइटी में डिमांड चेंज होती है ना, ऐसे ही क्या है प्रोडक्शन करने का तरीका, हमारा स्ट्रक्चर भी चेंज होता है। जैसे टेक्नोलॉजी आ गई, कुछ नया इनोवेशन आ गया, तो हमारी डिमांड चेंज हो जाएगी, इससे हमारा प्रोडक्शन का भी स्ट्रक्चर क्या है चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो, सपोज करो पहले इंडिया ना 2004 और 5 बेस ईयर यूज़ करता था, फिर उसके बाद में दोस्तों हमने 2011-12 का यूज़ करना स्टार्ट कर दिया और ये हमने 2015 में डिसाइड करा जाता है, ठीक है। तो ये यूनाइटेड नेशन के तहत में करा जाता था कि यूनाइटेड नेशन कहता है कि पूरी दुनिया के अंदर में ना एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर होना चाहिए, स्टैंडर्ड मेजर्स होने चाहिए, ताकि हम कंपैरिजन करने में आसानी हो सके GDP को। तो दोस्तों यहाँ पर आज की डेट में क्या है, अगर हम किसी भी मतलब बेस ईयर को चेंज करते हैं तो इससे हमको फ़ायदा देखने को मिलेगा। ये हमको बताता है किसी भी देश की economy का साइज़ कितना है, बायसेस को ये करेक्ट करता है, है ना, कौन सा सेक्टर रिलेटिवली इम्पोर्टेंट है, ये सारी डिटेल्स हमको पता लगती है, ठीक। अब आप यहाँ पर देखो इंडिया क्या कर रहा है, 2015 से 2011-12 का बेस ईयर यूज़ कर रहा है। और जब हमने 2011-12 का यूज़ करना स्टार्ट करा, इससे पहले हमने 2004-5 का यूज़ करते थे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखो, फिर उसके बाद में जैसे 2015 में हमने 11-12 का यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, फिर धीरे धीरे समय आगे बढ़ता है, 16, 17, 18 ऐसे टाइम पीरियड आता है 2016, 17, 18। उसके बाद में ministry of statistics and programme implementation एक क्या बनाती है, एडवाइजरी कमेटी बनाती है नेशनल अकाउंट स्टैटिस्टिक्स के ऊपर। ये प्रपोज करते हैं कि भैया इंडिया का ना जो बेस ईयर है 2020-21 कर दो, 2020-21 कर दो, लेकिन आज की डेट में प्रेजेंट कंटेक्स्ट में सरकार ने कोई भी डिसीजन नहीं लिया है। तो हम कह सकते हैं इंडिया आज भी 2011-12 का बेस ईयर यूज़ करता है अपनी GDP वगैरह को कैलकुलेट करने के लिए। अब दोस्तों यहाँ पर आता है हमारा अगला टॉपिक जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी तक तो आपने देखा GDP के बारे में, अब हम देखेंगे GVA, यानी कि इसके फुल फॉर्म है ग्रॉस वैल्यू एडेड। नाम से पता चल रहा है ग्रॉस वैल्यू एडेड, यानी कि हमारी economy में कितनी वैल्यू एडिशन हुई है उसको बोलते हैं ग्रॉस वैल्यू एडेड। तो दोस्तों साल 2015 हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट ईयर होता है। आप ऐसे समझो मोदी जी 2014 में जीत के आ जाते हैं, है ना, जुलाई अगस्त के महीने में, ऐसे याद कर लेना। फिर अगले साल मोदी जी 2015 से बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप्स लेते हैं, ठीक। फिर उसके बाद में आप देखते हो जैसे जीएसटी, डीमोनेटाइजेशन वगैरह, ये धीरे धीरे करते हैं, तो 2015 इंपॉर्टेंट ईयर हो जाता है। इंडिया भैया चूज़ करता है नेशनल अकाउंट कंपाइलेशन, यानी कि इंडिया के अंदर में जो भी economy से रिलेटेड डेटा है, जो भी हमारा अकाउंटिंग सिस्टम है, वो होगा यूनाइटेड नेशन के स्टैंडर्ड के तहत में, ठीक है। United Nation system of national account यानी कि U N N ने ये बनाया गया था यूएन ने 2008 में, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशन क्या कहता है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड रिकमेंडेशन करता है कि किस तरीके से आपको अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटी को कंपाइल करना है या फिर मेजर करना है। तो यूनाइटेड नेशन जैसे बोलता है इंडिया ने वैसा फॉलो करा ताकि कंपैरिजन में आसानी हो सके। तो दोस्तों GVA होता क्या है, ये देखो कहता है value addition to goods and services, है ना, व्हेन प्रोड्यूसर सेल प्रोडक्ट। तो दोस्तों मैंने आपको बिस्किट का एग्जांपल दिया था, आठ रुपये इसकी फैक्टर कॉस्ट आती है, दस रुपये में ये क्या है मार्केट प्राइस में बेचा जाता है, तो आठ से दस हो गई, यानी कि जो डिफरेंस होता है ना फैक्टर कॉस्ट और मार्केट प्राइस का, यानी कि जो डिफरेंस है ये दो रुपये का, ये दोस्तों इसने वैल्यू एडिशन कर दिया, तो डिफरेंस हमको देखने को मिलता है। तो डिफरेंस क्या है, ये वैल्यू एडिशन है। तो यहाँ पर कहता है देखो दस रुपये हो गई हमारी वो हमारी फैक्टर कॉस्ट, यानी कि कॉस्ट कितनी आई आठ रुपये आई, हमने बेचा कितने में, इसको दस में बेचा, और यहाँ पर दो रुपये क्या आ गया डिफरेंस आ गया। तो इनकम क्या है ज़्यादा होनी चाहिए कॉस्ट के मुकाबले, यानी कि दस ग्रेटर देन आठ, ठीक है। हमारी इनकम हो गई दस रुपये की और जो हमारी ये क्या है कॉस्ट हो गई आठ रुपये की, तो हम कह सकते हैं इनकम क्या है ज़्यादा होनी चाहिए हमेशा। तो मैंने आपको एग्जाम्पल बिस्किट का दिया, फैक्टर कॉस्ट आठ रुपये और मार्केट प्राइस दस रुपये, तो ये जो दो रुपये का डिफरेंस है ये हम कह सकते हैं ये वैल्यू एडिशन है। आप देखो दोस्तों पवनीत सर ने क्या है यहाँ पर बहुत अच्छे से एग्जाम्पल दे रखा है, जैसे किंगफिशर का, यहाँ पर इन्होंने बताया किंगफिशर, देखो ये क्या बनाती है, जैसे बियर वगैरह होता है ना, या बियर दारू वगैरह की इंडस्ट्री को बोला जाता है ब्रू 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 मतलब ये ब्रू, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया कि अगर हमको दारू बनानी है, बियर बनानी है, हमको रॉ मटेरियल वगैरह चाहिए होंगे, जैसे बार्ले, होप, ईस्ट वगैरह, फिर इसको फर्मेंटेशन वगैरह करते हैं। फिर यहाँ पर क्या है हम कह सकते हैं, फिर सपोज करो बियर की बोतल बन गई सौ रुपये में, इसको हमने बेच दिया डेढ़ सौ रुपये में, तो यहाँ पर पचास रुपये का जो वैल्यू है इसको बोल दिया जाएगा GVA, ठीक। यहाँ पर ये किंगफिशर का इन्होंने एग्जाम्पल दे रखा है बिस्किट के तरीके से। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट है ये फॉर्मूला। तो दोस्तों देखो GVA ग्रॉस वैल्यू एडेड, अब आप इसको ऐसे समझो कि जो हमारी GDP है वो क्या करती है, हमारे पूरे इंडिया में कुछ भी चीज़ प्रोड्यूस होता है ना, हर एक चीज़ को वो काउंट करती है। लेकिन GVA हमको क्या करता है, ये सेक्टर वाइज हमको बताता है। अभी तक आपको थोड़ा होच पोच लग रहा होगा, ऐसे समझो हमारे प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी सेक्टर है। प्राइमरी में एग्रीकल्चर, सर्विस में मैन्युफैक्चरिंग है ना, और सेकेंडरी में मैन्युफैक्चरिंग, टर्शरी में हो गया सर्विस सेक्टर। एग्रीकल्चर ने कमाए एक हज़ार करोड़ रुपए, मैन्युफैक्चरिंग ने कमाए दो हज़ार करोड़ रुपए, सर्विस सेक्टर ने कमाए तीन हज़ार करोड़ रुपए। तो दोस्तों टोटल आप यहाँ पर देखो हमको एक स्पेसिफिक बता रहा है, स्पेसिफिक सेक्टर वाइज इसने GVA ने बताया।
ठीक है, तो पर्टिकुलर, तो GVA हमको सेक्टर स्पेसिफिक डिटेल देता है, लेकिन सारी चीज़ को कैलकुलेट कर लो, GDP हमको कैलकुलेशन में बता देगा छः हज़ार करोड़ हमारी GDP रही है। तो दोस्तों GVA का फॉर्मूला क्या है, GDP plus subsidy minus taxes. तो दोस्तों आप यहाँ ऐसे कंफ्यूज मत होना, जैसे GDP का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है GVA प्लस, देखो GDP है, GDP के अंदर में हम टैक्स को प्लस करते हैं और सब्सिडी को माइनस करते हैं, लेकिन GVA में उल्टा होता है। GVA में, में क्या करते हैं, हम सब्सिडी को ऐड करते हैं और टैक्स को माइनस करते हैं। तो दोस्तों ये सब्सिडी और टैक्स का बहुत इंपॉर्टेंट खेल है। तो GVA क्या है, GDP plus subsidy minus taxes. इसका GDP का फॉर्मूला होता है फैक्टर कॉस्ट कह लो या फिर GVA कह लो, यहाँ पर टैक्स प्लस होता है माइनस सब्सिडी होती है। एग्जाम्पल में देखो एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर ये प्रोड्यूस करते हैं। एग्रीकल्चर की GVA कितनी है, एक हज़ार करोड़ रुपए, इंडस्ट्री की दो हज़ार, सर्विस की तीन हज़ार करोड़। सरकार ने इनके ऊपर टैक्स लगा दिया चार सौ करोड़ का, सब्सिडी सरकार ने दी सौ करोड़ रुपए की। तो ये सारा डेटा हो गया। अब यहाँ पर आपको पता होगा, देखो कैसे कैलकुलेट करेंगे GDP और GVA को, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। GDP का फॉर्मूला है factor cost plus tax minus subsidy. Factor cost दोस्तों, फैक्टर कॉस्ट क्या क्या आई इन तीनों सेक्टर की, एक हज़ार करोड़, दो हज़ार करोड़, तीन हज़ार करोड़। सरकार ने टैक्स लगाया इनके ऊपर चार सौ करोड़ का, सब्सिडी सरकार ने दी सौ करोड़ की, तो हम इसको माइनस कर देंगे, तो छः हज़ार करोड़ प्लस चार सौ माइनस सौ, यानी कि टोटल GDP हमारी हो गई छः हज़ार तीन सौ करोड़ की। ठीक है, अब GVA देखते हैं दोस्तों, GVA हम कैसे निकालेंगे, GDP plus subsidy minus tax. GDP हमारी आई छः हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए, सब्सिडी कितनी आई सौ करोड़ की, टैक्स को माइनस कर दिया यानी कि माइनस चार सौ, तो GVA ने हमको बताया छः हज़ार करोड़ रुपए। तो दोस्तों हम सिंपल कह सकते हैं इनसे क्या वैल्यू निकल के आई, छः हज़ार करोड़ रुपए निकल के आई। तो ये क्या है, सेक्टर स्पेसिफिक हमको जानकारी मिली GVA से। और देखो जो ग्रॉस वैल्यू एडिशन है ये सेक्टोरल क्लासिफिकेशन करता है आठ कैटेगरी का, ये इंपॉर्टेंट है। कई बार prelims में पूछा गया है कि इसमें से आठों में से सबसे ज़्यादा वेटेज किस इंडस्ट्री को दे रखी है। तो आठ कैटेगरी कौन कौन सी इंक्लूड है, जैसे agriculture, forestry, fishing, mining and quarrying, manufacturing, electricity, gas, water supply, construction, trade, hotels, transport, communication, financial, real estate, public administration, defence. ये सारे क्या आठ सेक्टर्स को कैलकुलेट करता है GVA। फिर दोस्तों क्वेश्चन आता है कि क्यों GVA को बेटर यानी कि अच्छा समझा गया है इकोनॉमी में अगर हम GDP से कंपेयर करें। तो दोस्तों जो GDP है ना वो फेल्ड कर जाती है रियल इकोनॉमिक सिनेरियो को बताने में, क्योंकि दोस्तों हम क्या कह सकते हैं, हमने ऊपर का एग्जाम्पल देखा, इसमें छः हज़ार करोड़ रुपए बताए GVA ने और छः हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए क्या बताए GDP ने, यानी कि हमारा एक्चुअल तो हो रहा था इतना और GDP ने बताया छः हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए, यानी कि हम टैक्स और सब्सिडी को अगर सरकार टैक्स बढ़ा दे या टैक्स कम कर दे तो हमारे रिवेन्यू पर इफेक्ट पड़ेगा। तो दोस्तों यही करता है। और GVA में ऐसा कुछ नहीं होता, GVA सिर्फ और सिर्फ सेक्टर वाइज बताता है, यहाँ पर टैक्स और सब्सिडी इंक्लूड नहीं होते, ठीक है। अगर हम सेक्टर वाइज देखें तो इसलिए क्या GDP फेल हो चुका है रियल इकोनॉमिक सिनेरियो को बताने में, लेकिन GVA कैलकुलेट करता है जैसे हमने ऊपर देखा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं आउटपुट क्या है वो वेरी कर सकता है टैक्स और सब्सिडी में अगर हम छेड़खानी करें, अगर प्रोडक्शन में कोई भी इंक्रीमेंट नहीं हो रहा यानी कि आउटपुट हमारा कांस्टेंट है ना, तब भी हमारी GDP ऊपर जा सकती है टैक्स और सब्सिडी में छेड़खानी करने के लिए। अब दोस्तों यहाँ पर ना इस GVA को कैलकुलेट करने में हमको चैलेंजेस देखने को मिलते हैं। वो ये है कि ये जो GVA है ना, हम किसके ऊपर, मतलब हम डेटा के ऊपर बहुत ज़्यादा रिलाई है, ठीक। अगर डेटा सही होगा तो हमारी एनालिसिस अच्छी होगी, हम क्या कहेंगे हमारी एक्यूरेसी बहुत अच्छी है। अगर डेटा में ही कुछ ना कुछ लूप होल्स है तो हमारा डेटा सही नहीं आ पाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर डिफरेंसेस बता रखे हैं GDP और GVA के अंदर में। तो देखो सबसे पहले डेफिनेशन बता रखी है, GDP क्या है, हम कह सकते हैं ये टोटल मॉनेटरी वैल्यू है of all goods and services produce within a country within a particular year. और GVA क्या है, value of goods and service produce in an economy net of input and raw material, यानी कि इनपुट और रॉ मटेरियल को इनका नेट प्लस माइनस करके। स्कोप दोस्तों GDP कवर करता पूरी इंटायर इकोनॉमी को, लेकिन हमारी जो GVA है वो स्पेसिफिक सेक्टर को कवर करता है, जैसे एग्रीकल्चर, मैन्युफैक्चरिंग, सर्विस सेक्टर, ठीक। अब फॉर्मूला आपको बता दिया ये वाला GDP का और GVA का। फिर सिग्निफिकेंस क्या है दोस्तों, GDP हमारी इकोनॉमिक हेल्थ के बारे में बताता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम GDP को यूज़ करते हैं दूसरे देशों की GDP के साथ कंपेयर करने के लिए। ये क्या करता है, इंडिकेटर है GDP इंटरनेशनल कंपैरिजन के लिए। अब और GVA हमको डिटेल्ड इंसाइट्स बताता है कि डिफरेंट सेक्टर्स में क्या प्रोडक्टिविटी रही है। ये हमको हेल्प करता है सेक्टर वाइज पॉलिसी बनाने के लिए। तो दोस्तों ये सारा का सारा इसके अंदर में बताया गया है। फिर आता है दोस्तों यहाँ पर हमारा ग्रीशम्स लॉ। तो दोस्तों यहाँ पर देखो ग्रीशम्स लॉ क्या है, आप इसकी बैकग्राउंड समझो। जैसे 1600 का टाइम पीरियड था, ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया में आती है, तो दोस्तों वहाँ की रानी होती है क्वीन एलिजाबेथ वन। तो इनका क्या होता है दोस्तों, एक फाइनेंशियल एजेंट कह लो या फाइनेंशियल एडवाइजर होता है जिसका नाम होता है थॉमस ग्रीशम्स। तो यहाँ पर ये फाइनेंशियल एजेंट होता है क्वीन एलिजाबेथ वन का, इसका नाम होता है थॉमस ग्रीशम्स। इसने एक लॉ बताया, इसने एलिजाबेथ वन को बताया कि जो बैड इकॉन बैड मनी होती है ना, वो अच्छी मनी को इकोनॉमी से बाहर निकाल देती है। यानी कि पाँच वर्ड का कंसेप्ट दिया, bad money drives out good.
तो याद रखना bad money drives out good, यानी कि जो बेकार मनी है वो अच्छी मनी को बाहर निकाल देती है। एग्जाम्पल देखो बुक के अंदर में बहुत बढ़िया बता रखा है, सर ने बताया कि यहाँ पर मतलब इन्होंने ही बताया था ग्रीशम्स ने कि दो कॉइन है हमारे पास, एक है प्रीशियस कॉइन, बहुत इंपॉर्टेंट कॉइन्स है जैसे गोल्ड सिल्वर। पहले के ज़माने में क्या होता था, राजा रानी सिक्के बनवाते थे मेटल के, गोल्ड के, सिल्वर के, ठीक है। इनकी कुछ, इनकी खुद की कुछ ना कुछ इंट्रिंसिक वैल्यू होती थी। मतलब सपोज करो ये गोल्ड का सिक्का है, गोल्ड की वैल्यू कितनी है, सपोज करो ये सौ रुपये की वैल्यू है, तो इस कॉइन की वैल्यू भी सौ रुपये ही मानी जाएगी, है ना। ये सिल्वर का सिक्का है, इसकी ये सिल्वर पचास रुपये की है और इसकी वैल्यू मार्केट में भी पचास ही मानी जाएगी, है ना, यानी कि सेम रहती है यहाँ पर। दूसरे फिर समय आगे बढ़ता है, राजा रानी कुछ जैसे आयरन के, स्टील के अब कॉइन्स बनाने लगे, है ना। आप इसकी देखो एक्चुअल वैल्यू जो है इस मेटल की, सपोज करो वहाँ पर कितनी है, हम सपोज कर लेते हैं दस रुपये है, लेकिन सरकार ने करेंसी की वैल्यू रख दी चालीस रुपये, तो यानी कि हमको एक्चुअल नहीं देखने को मिल रहा। तो दोस्तों यहाँ पर यही होता है। तो सिंपल कॉइन्स किसके बने, मेटल के बने, इनकी इंट्रिंसिक वैल्यू कम होती है, यानी कि ये ओवर वैल्यूड होता है, इनकी एक्चुअल में वैल्यू दस रुपये है और मार्केट में ये बिक रहा है चालीस रुपये का, क्योंकि राजा रानी ने यहाँ पर बोल रखा है इसकी वैल्यू चालीस रहेगी। तो दोस्तों जो हमारा क्या है, ये प्रीशियस मेटल है, ये हम कह सकते हैं ये अंडर वैल्यूड है, और नकली वाला मेटल यानी कि ये जो सिंपल कॉइन है इसको हम कह सकते हैं ओवर वैल्यूड है। तो ओवर वैल्यूड वाला हो जाएगा बैड मनी, और सोने चांदी वाले को बोल देंगे हम गुड मनी, ठीक। अब आप देखो ये दोनों के दोनों हमारे सर्कुलेशन में है मार्केट के अंदर में, इनको दोनों को एक्सेप्ट करा जाता है लीगल टेंडर, है ना। तो लोग वह क्या करेंगे, वो ट्रांजैक्शन के लिए, डेली यूज़ के लिए बैड मनी को यूज़ करेंगे, है ना। लेकिन जो अच्छी मनी है गोल्ड सिल्वर को अपने घरों में संभाल के रख लेंगे, होल्ड कर लेंगे, यानी कि सर्कुलेशन से धीरे धीरे क्या है ये रिमूव हो जाएगी। तो दोस्तों इसी को बोला गया है कि जो बैड मनी है वो गुड मनी को ड्राइव आउट कर देती है, ठीक है। तो ये ग्रीशम्स लॉ बताता है, bad money drives out good. फिर आता है ग्रोथ और हैप्पीनेस। दोस्तों ग्रोथ हैप्पीनेस इंडेक्स, तो यहाँ पर इसको स्टार्ट करा गया था भूटान के राजा जिग्मे सिंग्ये वांगचुक के द्वारा। तो आप यहाँ पर देखो, ये देखो GDP देखने को मिलता है और ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस देखने को मिलता है। GDP हमारे मतलब इंसानों की वेलबींग को कवर नहीं करती, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को कवर नहीं करती, लेकिन ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस इंडेक्स ये हमको बताता है कि किस देश में कितनी समृद्धि हो रही है, वहाँ के लोग खुश है, दुखी है या नहीं। तो अब इम्पोर्टेंट है prelims के लिए ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस इंडेक्स को दोस्तों चार पैरामीटर्स नौ डोमेन्स में कैलकुलेट करा जाता है। चार पैरामीटर्स के नाम पूछ लेगा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, इन्वायरमेंटल यानी कि हमको कुछ भी डेवलपमेंट करनी है वो सस्टेन होनी चाहिए, यानी कि प्रेजेंट और फ्यूचर की जनरेशन पर कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए, इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहिए, कल्चरल वैल्यूज़ है ना, सोशली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट यानी कि गुड गवर्नेंस के बारे में बात कर रहा है। नो डोमेन्स बोले साइकोलॉजी वेलबींग।
मतलब यानी कि इंसान की लाइफ सेटिस्फेक्शन कितना है, पॉजिटिव इमोशंस, हैप्पी कितना है, शांत कितना रहता है, नेगेटिव इमोशन जैसे एंग्जाइटी, जेलसी, गुस्सा आना, सब चीज़ों को कैलकुलेट करता है। हेल्थ है ना, education, time use, cultural diversity, resilience, good governance, communal vitality, ecological diversity, resilience, living standard, इन सब एरिया में क्या है, इनको देख के रिपोर्ट तैयार करी जाती है, फिर लोगों की रैंकिंग वगैरह दी जाती है, मतलब देशों की। ठीक, तो इनकी रैंकिंग यानी कि ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस इंडेक्स में इंडिया की क्या रैंक आई, prelims में पूछे जाते हैं ये क्वेश्चंस। फिर आखिरी में लास्ट टॉपिक आता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। तो दोस्तों पहले ऐसे समझो, सन 2000 में ना ईज ऑफ डूइंग बिजनेस निकाला था वर्ल्ड बैंक ने। फिर 2016-17 में जो वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट थे, इन्होंने क्या करा, चाइना के साथ मिलके कुछ छेड़खानी कर दी। चाइना की रैंक सपोज करो पहले 87 कुछ होती थी, तो इसकी रैंक इंप्रूव कर दी 78। फिर यूनाइटेड नेशन वर्ल्ड बैंक ने क्या करा, एक कमेटी वगैरह बिठाई और यहाँ पर देखा, हाँ ये वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट ने चाइना के साथ मिलकर छेड़खानी करी है, तो वर्ल्ड बैंक ने ease of doing business report अपनी बंद कर दी, पे मतलब पेश करना, अपनी रिपोर्ट निकालना अब बंद कर दिया। तो मार्केट में वर्ल्ड बैंक की ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं आती। इसी को देखते हुए इंडिया ने नीति आयोग क्या करता था, अपना खुद का ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस निकालता था। ठीक, तो ईज़ ऑफ डूइंग का मतलब क्या है, मतलब इंडिया के अंदर में ये क्या करेगा, एक कंड्यूसिव बहुत अच्छा इन्वायरमेंट देगा ताकि इंडिया में लोग बिजनेस वगैरह कर सके। और इंडिया में इसका नोडल डिपार्टमेंट कौन है, DPIIT, यानी कि department for promotion of industry and internal trade. Sorry दोस्तों, नीति आयोग नहीं इंडिया में, वो है ministry of commerce and industry. ठीक है, तो याद कर लेना इसको, ठीक कर लेना। अब देखो इंडिया में DPIIT जो department for promotion of industry and internal trade है, तो दोस्तों यहाँ पर ये हमारा नोडल डिपार्टमेंट हो जाएगा। तो जो अच्छा इन्वायरमेंट प्रोवाइड कराता है वो हमारा ब्रैप के तहत में कराता है, यानी कि बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान। तो दोस्तों ये हो गया। अब आप इसके बाद में देखो जन विश्वास अमेंडमेंट एक्ट 2023, ये बहुत इंपॉर्टेंट है prelims के लिए। ये अभी अभी साल ही मतलब पिछले साल सरकार ने अमेंडमेंट करा है, तो ये जो अपडेटेड बुक है ना, इसके अंदर में ये चीज़ देखने को मिली है। ठीक, तो ट्वेल्थ एडिशन में ये वाली वैल्यू इंक्लूड नहीं थी। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है, पहले ऐसा होता था कि अगर कोई भी गलत काम करता था, इलीगल काम करता था, वो भी छोटी छोटी गलतियों पर, माइनर फॉल्ट पे के, तो लोग सरकार के पास प्रोविज़न था जेल डालने का। सरकार ने बोला जेल नहीं, इनको फ़ाइन लगाओ, इनको पेनल्टी लगाओ, यानी कि ये ना थोड़ा इजी कर दो ताकि लोग बाग अगर बिजनेस कर रहे हैं, कुछ गलती वगैरह हो जाए, कोई जानबूझ के कर रहा है या फिर कोई इंटेंशनली नहीं कर रहा, तो इस चीज़ को देखते हुए तो दोस्तों जन विश्वास अमेंडमेंट एक्ट ये क्या करेगा, प्रमोट करेगा इंडिया में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। ये डीक्रिमिनलाइज कर देगा माइनर ऑफेंसेस को। इसके अंदर में जेल की जगह फ़ाइन और पेनल्टीज़ के बारे में बात करी गई है। इंडियन पोस्ट ऑफिस एक्ट 1898, इसके तहत में यहाँ पर बोला गया है हम क्या करेंगे, जो भी फ़ाइन और पेनल्टीज़ है ना, हम इसको पीरियोडिक तरीके से रिवाइज करेंगे, यानी कि हर तीन साल में मिनिमम दस परसेंट क्या है इसमें चेंज करेंगे। यहाँ पर एक एडजुडिकेटिंग ऑफिसर होगा, यानी कि जो केस की सुनवाई करेगा वो डिटरमाइन करेगा पेनल्टी। इससे दोस्तों जो हमारा जुडिशरी यानी कि जस्टिस सिस्टम है ना, उसके ऊपर से भी प्रेशर कम होगा। तो दोस्तों आप इसके अंदर में देखो, मतलब सरकार के कुछ बयालीस रूल्स एंड रेगुलेशंस इस तरीके से इनमें क्या करा गया, सर सेंट्रल लॉज यानी कि फोर्टी टू सेंट्रल लॉज में छूट रखी गई है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के चैप्टर नंबर थ्री GDP और GVA के बारे में। दोस्तों वीडियो कैसी लग रही है आप लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ के लिए मेरी application Pratyusha current affairs download कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मिलता है नेक्स्ट चैप्टर में। सो थैंक यू गाइस।